दोस्तों, यदि आप यूपी टेट, सी टेट या अन्य स्टेट जितने भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपको उससे रिलेटेड वीडियोस भी हमारे UNACADEMY के लर्निंग ऐप पर मिल जाएगा। इसके लिए आप UNACADEMY का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिए। वहां पे जाके मोहित शुक्ला सर्च कर लेंगे तो आपको हमारे द्वारा दिए गए कोर्सेज के वीडियो बिल्कुल फ्री में आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपकी शिक्षक भर्ती की लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट की, जो कि है 17 अगस्त 2018 की। तो दोस्तों, आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि 68,500 शिक्षक भर्ती में दूसरे चरण के आवेदन स्टार्ट होंगे 20 अगस्त से और बीएड को सीटेट की अर्हता में शामिल करने की मांग पर याचिका दाखिल की गई है। तो उसमें क्या हुआ है इसके बारे में वीडियो में हम बात करेंगे। और 68,500 शिक्षक भर्ती में जिला पाने में सहायक होंगे उनके वेटेज अंक। जैसा कि आप सभी को पता है, शिक्षामित्रों को वेटेज अंक देने का वादा किया गया था, तो अब इनको जो है जिला प्राप्त करने में सहायता मिलेगी। इसके बारे में विस्तृत रूप से वीडियो में चर्चा करेंगे। और बात करते हैं आपकी 68,500 शिक्षक भर्ती में अभ्यर्थियों को पांच सितंबर तक मिलेगा नियुक्ति पत्र। और 68,500 शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा की कॉपी देखने के लिए आप दो हजार रुपये का ड्राफ्ट बनवा के देख सकते हैं। और 68,500 शिक्षक भर्ती में आपको हम आज इस वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से अभ्यर्थी कोर्स वार प्राप्त पास हुए हैं, चाहे आप बीएड, BTC, डीएलएड या जो भी अन्य स्टेट जो भी प्रशिक्षण योग्यता होती है, किस पे कितने अभ्यर्थी पास हुए हैं, इसके बारे में वीडियो में बात करेंगे। साथ ही LT ग्रेड शिक्षक भर्ती की बात करें तो इसमें जो है निरस्त कराने की मुहिम तेज हो चुकी है और LT ग्रेड शिक्षक भर्ती 2018 पर धांधली का आरोप लगा है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यूपीटीटी 2018 की सबसे बड़ी अपडेट ये सामने आ रही है कि 22 अगस्त को इसकी नोटिफिकेशन जारी होगी और 15 अक्टूबर को इसकी परीक्षा होगी। तो चलिए पूरी न्यूज़ को हम बारी बारी से जान लेते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों, 68,500 शिक्षक भर्ती के परिणाम आ चुके हैं और जिसको लेकर अब आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू होने वाली है, जो कि 20 अगस्त से प्रारंभ होगी। सहायक शिक्षक के 68,500 पदों पर चल रही भर्ती के दूसरे व अंतिम चरण के लिए ऑनलाइन आवेदन 20 अगस्त से शुरू हो सकते हैं। बेसिक शिक्षा विभाग 5 सितंबर को शिक्षक दिवस पर नियुक्ति पत्र का तोहफा देना चाहता है और सूत्रों के मुताबिक ये माना जा रहा है कि 20 से 26 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। 28 से 29 अगस्त को संशोधन का अवसर मिलेगा और 3 सितंबर को चयन सूची जारी कर 5 सितंबर को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। तो ये है पूरा संभावित कार्यक्रम। अगली न्यूज़ की बात करें तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि सीटेट के लिए एक बार एनसीटीई ने ये घोषणा कर दी है कि अब बीएड वाले भी प्राइमरी के लिए एलिजिबल माने जाएंगे। लेकिन सीटेट ने क्या किया है कि सीटेट ने बीएड वालों को प्राइमरी स्तर का फॉर्म भरने से साफ मना कर दिया है। स्पष्ट उन्होंने कर दिया कि जो बीएड वाले हैं वो सिर्फ जूनियर के लिए ही अप्लाई कर सकेंगे। तो इसी को लेकर अभ्यर्थियों ने कोर्ट में चुनौती दी है। तो दोस्तों, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सीटेट में बीएड की अर्हता को शामिल करने की मांग में दाखिल याचिका पर एनसीटीई व सीबीएसई से जवाब हलफनामा मांगा है। याचिका की अगली सुनवाई 20 अगस्त को होगी। कोर्ट ने कहा है, यदि जवाब दाखिल नहीं होता, विपक्षी कोर्ट के, कोर्ट को सहयोग के लिए हाजिर रहेगी। दोस्तों, इसमें याचियों का कहना है कि सीटेट परीक्षा के लिए सीबीएसई की तरफ से बुलेटिन जारी किया, जिसमें कि परीक्षा में शामिल होने के लिए 50 फीसदी अंक के साथ स्नातक व बीएड को अर्हता में शामिल किया गया। कुछ ही समय बाद यह बुलेटिन वेबसाइट से हटा लिया गया। दो घंटे बाद केवल स्नातक 50 फीसदी अंक के साथ अर्हता का बुलेटिन जारी हुआ, जिसमें बीएड को हटा दिया गया था। इससे भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो गई। कोर्ट ने स्थिति स्पष्ट करने की संक्षिप्त में जवाब मांगा है। जैसा कि आप सभी ने देखा होगा, जब सीटेट की नोटिफिकेशन आई थी तो उसी समय एक बार सीटेट को शामिल किया गया, सीटेट में बीएड वालों को शामिल किया गया, फिर एक बार हटा दिया गया। तो इसी को लेकर याचिका दाखिल की गई है और 20 अगस्त को ये पूरा फाइनल हो सकता है। और जहां तक उम्मीदें लग रही हैं, शायद बीएड को भी अब सीटेट के प्राइमरी में भी शामिल करना पड़ेगा। तो जो भी अपडेट होगी हम आपको सबसे पहले अपडेट करते रहेंगे। अब ये बात करते हैं कि आपकी अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में जो शिक्षा मित्र हैं उनको वेटेज किस प्रकार से मिलेगा और वे किस प्रकार से इससे लाभान्वित होंगे। तो दोस्तों, अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में कम संख्या में अभ्यर्थी उत्तीर्ण होने से वेटेज अंक को लेकर सवाल उठ रहे हैं। इन अंकों का लाभ शिक्षा मित्रों को किस प्रकार से मिलेगा? सरकार शिक्षा मित्रों को वेटेज अंक देगी, इससे उन्हें पसंदीदा जिला हासिल करने में वेटेज अंक मददगार बनेगा। मसलन यदि किसी शिक्षा मित्र को अधिकतम 25 वेटेज अंक मिलते हैं और उसने लिखित परीक्षा में औसत अंक हासिल किया है तो वह मनचाहा जिला आसानी से हासिल कर सकेगा, और क्योंकि दोनों अंक जुड़ने से उसकी मेरिट और अच्छी हो जाएगी। ठीक है, ऐसे में सरकार शिक्षा मित्रों को उम्र सीमा में छूट भी देगी। नियुक्ति के लिए सोमवार को विज्ञापन जारी होने के पूरे आसार हैं, क्योंकि इसमें देरी होने पर तय समय में प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकेगी। तो कुल मिला के बात करें तो अड़सठ हजार में शिक्षा मित्रों को जो वेटेज मिलने वाला है उसका लाभ यही होगा कि वे अपना मन चाहा जिला उसके माध्यम से ले सकेंगे। ये इनके लिए एक बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट रहेगा। तो दोस्तों, अगली जो न्यूज़ है, अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में अभ्यर्थियों को पाँच सितंबर तक मिलेगा नियुक्ति पत्र। ऑनलाइन आवेदन, काउंसलिंग व नियुक्ति की तारीखों पर लगेगी मुहर। में सहायक अध्यापक भर्ती 2018 की लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को शिक्षक दिवस पर नियुक्ति पत्र देने की तैयारी चल रही है, जिसमें कि इकतालीस हजार पाँच सौ छियालीस अभ्यर्थियों की तैनाती का खाका शुक्रवार को तैयार हो चुका है। और बेसिक शिक्षा परिषद मुख्यालय विज्ञप्ति प्रकाशन, ऑनलाइन आवेदन, काउंसलिंग एवं नियुक्ति पत्र देने की तारीखों का इस, इस तारीखों पर अंतिम मुहर लगाएगा और इसका विस्तृत कार्यक्रम इसी सप्ताह में जारी हो जाएगा। तो जैसे इससे रिलेटेड जो भी अगली अपडेट आएगी हम आपको उसके लिए अपडेट करते रहेंगे, हमारे साथ जुड़े रहिएगा। बात करते हैं अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में जो कॉपियां देखना चाहते हैं तो 9 जनवरी के शासनादेश में उत्तर पुस्तिकाओं की दोबारा जांच का नियम नहीं है, लेकिन कॉपी देखना चाहते हैं तो दो हज़ार रुपये का बैंक ड्राफ्ट जमा करके उसे देख सकते हैं। इस संबंध में परीक्षा नियामक कार्यालय को आवेदन मिलना शुरू हो गए हैं। अब बात करने वाले हैं कि जो आपकी अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती परीक्षा हुई थी उसमें किस किस प्रकार के अभ्यर्थी पास हुए थे। तो दोस्तों डीएलएड व BTC के बत्तीस हज़ार दो सौ साठ शिक्षा मित्र दूरस्थ विधि से प्रशिक्षित व BTC चौंतीस हज़ार तीन सौ ग्यारह परीक्षा में शामिल हुए थे, जिसमें से सात हज़ार दो सौ चौबीस सफल हुए। डीएलएड शिक्षा शास्त्र में बारह सौ छियालीस यानी बारह सौ छियालीस पास हुए और डीएड विशेष शिक्षा में करीब दो सौ नवासी हुए। विशिष्ट BTC में तीन सौ पचहत्तर, उर्दू BTC में छियानवे और B.EL.ED चार वर्षीय में करीब छाछठ अभ्यर्थी पास हुए हैं। अगली जो न्यूज़ है आपकी एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती से संबंधित। तो दोस्तों एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती निरस्त करने की मुहिम तेज हो चुकी है और एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती 2018 पर धांधली का आरोप लगा हुआ है। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में धांधली का आरोप लगाकर यूपी पीएससी के खिलाफ आंदोलन कर रहे अभ्यर्थी गुरुवार को सरकार के खिलाफ भी मुखर हो गए। कहा कि यूपीएससी यूपीपीएससी से पाँच साल के दौरान हुई सभी भर्तियों की सीबीआई जांच हो रही है, लेकिन धांधली के बावजूद न तो राज्य सरकार इसकी पुनर्परीक्षा कराने और न ही परीक्षा निरस्त करने पर कोई विचार कर रही है। इलाहाबाद के डीएम कार्यालय परिसर में एकत्र अभ्यर्थियों ने युवा मंच के बैनर तले विरोध जताया। अध्यक्ष अनिल सिंह ने कहा कि केंद्र सरकार अपने वादे के अनुसार 10 लाख खाली पदों पर भर्तियां तो नहीं कर रही है और बल्कि पूर्ववर्ती सरकार के कार्यकाल की लंबित भर्तियों में धांधली पर भी कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। अन्य पदाधिकारियों ने प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश के राज्यपाल एवं मुख्यमंत्री को भेजे ज्ञापन में यूपीपीएससी पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। 20 अगस्त को इलाहाबाद विश्वविद्यालय में बैठक पर अगली रणनीति तैयार की जाएगी। बात करें आपकी UPTET 2018 की, तो दोस्तों UPTET 2018 में एक बहुत ही बड़ी अपडेट ये सामने आई है कि आपकी 22 अगस्त को इसकी नोटिफिकेशन जारी हो जाएगी। यानी एक तरह से कहा जाए बहुत ही अच्छी खबर है जो UPTET परीक्षा देने के लिए तैयारी कर रहे हैं उनका जो है नोटिफिकेशन 22 अगस्त को जारी हो जाएगा। और जैसा कि पता है आपको Uttar Pradesh basic education board की ओर से यह परीक्षा आयोजित होती है। UPTET 2018 की परीक्षा का नोटिफिकेशन 22 अगस्त 2018 को आएगा। और आपको बता दिया जाए कि छात्रों के पास फॉर्म भरने के लिए 26 अगस्त 2018 से 13 सितंबर 2018 का समय होगा। इस दौरान आवेदकों को UP basic edu board dot G O V dot in पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के बाद फीस और दस्तावेज अपलोड करने होंगे।
इसके बाद 15 से 19 सितंबर 2018 तक अभ्यर्थियों के पास अपने फॉर्म में गलतियां सुधारने का समय भी मिलेगा। और वहीं ये भी बताया जा रहा है कि 5 अक्टूबर को छात्र एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। परीक्षा की संभावित तारीख है 15 अक्टूबर और वहीं परीक्षा का परिणाम फरवरी 2019 तक आ सकते हैं। तो दोस्तों ये थी एक लेटेस्ट अपडेट UPTET 2018 से संबंधित। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को दोस्तों सभी लोग लाइक करके जाइएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो, क्योंकि हम आपके लिए डेली इसी तरह की न्यूज़ लेके आते रहते हैं और आपको नई नई न्यूज़ से अपडेट करते रहते हैं। मिलते हैं आपसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।